नमस्कार, cooking fanatic चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी kachhe aam का चटपटा एक चटनी की recipe. गर्मियों के मौसम में दोपहर में एक चटनी खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही हेल्दी भी है। चलिए recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कच्चा आम लिया है, मीडियम मीडियम साइज़ का एक आम है, उसको हम चारों साइड से अच्छे से भून लेंगे। देखिए इस तरीके से भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पर रख के आप इसको भूनना, हाई फ्लेम पर रख के नहीं भूनना है तो ऊपर ऊपर छिलका जलेंगे और अंदर का जो मटेरियल है वो अच्छे से पकेगा नहीं। अब हम कुछ प्याज लेंगे, जैसे दो से तीन प्याज ले लेंगे, उसको भी हम चारों साइड से अच्छे से भून लेंगे। और भूनने के बाद इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब कुछ हरी मिर्च लेंगे, आप जैसे तीखा खाना पसंद करते हो उसके हिसाब से आप हरी मिर्च लेना, उसको भी इस तरीके से भून लेंगे और प्लेट में निकाल लेंगे। झटपट बन भी जाता है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। थोड़ा अलग टाइप का एक चटनी की recipe है। अब ठंडा होने के बाद हम हरी मिर्च का, प्याज का, सारे चीज़ का छिलका निकल लेंगे। हरी मिर्च का आप डंठल को फेंक देंगे और उसके बाद प्याज का हम ऊपर वाला जला हुआ छिलका जो उसको छिलका निकल के फेंक देंगे और ऊपर ऊपर थोड़ा काट के फेंक देंगे। उसके बाद हम आम का भी इस तरीके से हम छिलका निकाल लेंगे जला हुआ। और प्याज को थोड़ा थोड़ा करके हम काट देंगे ताकि हमें पीसने में आसान हो और अच्छे से पीस भी जाए। उसके बाद आम को हम कद्दूकस कर लेंगे। उसके बाद एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें डाल देंगे प्याज, हरी मिर्च जो सब भून के रखा था, भून के काट के रखा था वो डाल देंगे और डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ आम। अब हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप करीब हमने फ्रेश नारियल लिया है, इसको हम दे देंगे। ये South Indian style chutney है, बहुत ही चटपटा है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। अब डाल देंगे काला नमक, बस इसको हम पीस लेंगे अच्छे से। देखिए हमने पीस लिया है इस तरीके से और इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। आप चाहे तो इसे ऐसे आप खा सकते हो, लेकिन इसे और भी थोड़ा टेस्टी बनाने के लिए हम थोड़ा इसके ऊपर थोड़ा तड़का लगा देंगे। ऐसे भी आप इसको खा सकते हो। तो चलिए इसको थोड़ा टेस्टी बना लेते हैं। अब गैस के ऊपर एक कढ़ाई चढ़ा देंगे, उसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून सरसों का तेल। सरसों का तेल जब गर्म हो जाएंगे तब हम डाल देंगे हाफ टी स्पून सरसों का दाना और डाल देंगे हाफ टी स्पून साबुत जीरा और दो सूखी लाल मिर्च तोड़े हुए, हल्का सा इसको हम फ्राई कर लेंगे।
फ्राई होने के बाद हम जो चटनी पीस के रखा था वो हम डाल देंगे। बस दो मिनट हम इसको ऐसे ही चलाएँगे, बस हमारा chutney recipe रेडी है। चल कर लेते हैं इसको प्लेटिंग। बहुत ही इजी है और खाने में भी बहुत ही अच्छा है इसका टेस्ट। तो recipe अगर पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना।